कि तुम लोगों ने आज तक स्टेज पे परफॉर्म नहीं किया और तुम पहली बार beatbox परफॉर्म करने जा रहे हो स्टेज पर और तुम लोगों को समझ नहीं आ रहा कि मुझे अपनी परफॉर्मेंस कैसे प्लान करनी चाहिए, मुझे अपनी परफॉर्मेंस में क्या क्या करना चाहिए, मुझे अपनी परफॉर्मेंस में क्या क्या रखना चाहिए, तो तुम बिल्कुल सही जगह पे आए हो। Hello what's up everyone, you are watching Kunal Bbx as always. और आज हम लोग बात करने वाले पांच ऐसी चीज़ों के बारे में जिसको हम स्टेज पे जाने से पहले ध्यान रख सकते हैं ताकि हमारी स्टेज परफॉर्मेंस बेटर हो जाए और हम एक अच्छी स्टेज परफॉर्मेंस दे पाए। Let's go. Tip number one, know the dimensions. Dimension से मेरा मतलब लाइक इसका नाम मैंने ऐसे रख दिया नो the dimension, मेरे को कुछ बोलना था तो मैंने बोल दिया नो the dimensions. Basically इसका मतलब ये है कि परफॉर्मेंस से पहले तुम लोगों को मालूम होना चाहिए कि तुम्हारी परफॉर्मेंस कितने मिनट की है, तुम्हें कितनी देर परफॉर्म करना है और तुम्हारा स्किल सेट क्या है, तुम अभी बिगनर हो या फिर तुम्हें साउंड्स आती हैं, तुम्हें कितनी साउंड्स आती है, कौन कौन से फ्लोज में तुम कंफर्टेबल हो, कौन सी ऐसी चीज़ें तुम बहुत टाइम से कर रहे हो, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो तुम कर सकते हो स्टेज पर, ये सारी चीज़ों को तुम्हें ध्यान रखना चाहिए। इसलिए मैं बोलता हूँ know the dimension. For example मान लो कि ये परफॉर्मेंस है अराउंड वन एंड हाफ मिनट की, यानी नाइन्टी सेकेंड्स, तो तुम क्या करो, तुम प्रिपेयर करो टू मिनट्स के लिए, at least at least two minute, दो मिनट से ज़्यादा भी कर सकते हो, उससे कम मत करना। Because होता क्या है जब हम स्टेज पे जाते हैं, खासकर जब हम पहली बार स्टेज पर जाते हैं, तो होता क्या है कि जितनी चीज़ हम प्रिपेयर करके जाते हैं ना वो एग्जैक्ट वैसे नहीं हो पाती स्टेज पर। अगर तुमने एग्जैक्ट कर लिया तो बहुत क्रेजी चीज़ हो जाएगी, अगर तुमने बिल्कुल जो प्लान किया है वही एग्जैक्ट वहाँ जाके बिल्कुल वैसे हो जाए तो। अ, लेकिन ये चीज़ याद रखना, तुम एग्जैक्ट चीज़ें बहुत कम होगी, जो तुम प्लान करके गए वैसा नहीं होता हर बार, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम प्लान करके ना जाओ, तो अपनी परफॉर्मेंस प्लान करो। तो मतलब अगर तुमको डेढ़ मिनट परफॉर्म करना है तो तुम दो मिनट के लिए एटलीस्ट प्रिपेयर करके जाओ ताकि वहाँ जाके प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और डायमेंशंस के अंदर आ जाता है तुम्हारा स्किल सेट भी, मतलब कि तुम्हें क्या क्या साउंड्स आती है, क्या तुम्हारे पास कोई रूटीन है भी या नहीं है। अगर तुम्हारे पास रूटीन नहीं है तो स्टेज परफॉर्मेंस में तुम कैसे कैसे रूटीन्स बना सकते हो, क्या ड्रॉप्स यूज़ कर सकते हो, क्या इंट्रो कर सकते हो, वो सब तुम्हें एक प्लेलिस्ट में मिल जाएगा जो मैंने बना रखी है ऑलरेडी। यहाँ पर आई बटन पे कहीं बना हुआ आ रहा होगा, इधर या फिर इधर, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा वो प्लेलिस्ट, उसमें मैंने पैटर्न्स बता रखे हैं, हो सकता है तुम में से कई लोगों ने वो वीडियोस देखी भी हो। तो ये तो हो गई पहली बात। Second tip and most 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 important tip है भाई, ये ध्यान में रखना इसको, it is mic check. Sound check, mic check, ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और बिगनर बीट बॉक्सर्स को इनके बारे में बिल्कुल नहीं पता भाई। लाइक होगा ये तुम बीट बॉक्स बहुत टाइम से कर रहे हो लेकिन तुमको मालूम ही नहीं कि स्टेज पर जाके माइक चेक कैसे करना है। जो माइक एंकर यूज़ कर रहा है, सिंगर यूज़ कर रहा है, वही माइक तुम उठाओगे, बीट बॉक्सिंग करने लग जाओगे और तुम्हारी परफॉर्मेंस का उतना इंपैक्ट पड़ेगा नहीं और फिर क्राउड का रिस्पॉन्स मिलेगा नहीं और उसके बाद तुम उदास हो जाओगे और फिर तुम कहोगे भाई बीट बॉक्सिंग बहुत खराब चीज़ है, ऐसे ऐसे करोगे, उल्टा सीधा सोने लो, ऐसा कुछ नहीं करना, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है माइक चेक करना। माइक चेक तुम कैसे करोगे, देखो कि वहाँ साउंड सिस्टम कैसा है। अगर साउंड सिस्टम खराब है तो तुम जो मर्जी कर लो वो वैसे ही जाएगी, लेकिन उसमें भी तरीके है कि तुम खराब साउंड सिस्टम पे कैसे अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हो, उस पर अलग वीडियो बना दूंगा, कोई टेंशन नहीं। अ, तो तुम स्टेज पे जाओ, अगर वहाँ पर साउंड इंजीनियर है, अगर बजट अच्छा है तुम्हारे कॉलेज का या फिर इवेंट का, वहाँ साउंड इंजीनियर होगा, ठीक है, उसको बोलो भाई माइक पे बेस बढ़ा दे, बेस बढ़ा दे, बेबी को बेस पसंद है, और ट्रेबल भी बढ़ा दे, या बोलना बेस और ट्रेबल की जगह तुम लोज और हाइस भी यूज़ कर सकते हो। लोज बेस के लिए होता है, हाइस ट्रेबल वगैरह के लिए। अगर वो लोज इंक्रीज करेगा तो तुम्हारे जो बेस वाले साउंड है, किक ड्रम, थ्रॉट बेस, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा बेटर रहेगी, ठीक है। और अगर वो हाइस भी इंक्रीज करेगा तो तुम्हारे जो स्नेयर्स है और हाई हैट्स है, लाइक ये सब बेटर आएगा। एक चीज़ तुम और बोल सकते हो उसको कि मिड्स नॉर्मल रहने देना। जो मिड्स होते हैं वो होते हैं नॉर्मल वॉइस, नॉर्मल वोकल्स के लिए, तो उसको तुम मत छिड़वाना। सिर्फ तुमको क्या करना है, माइक सेटिंग के टाइम पे स्टेज पे जाओ, जो साउंड इंजीनियर है उसे बोलो हाइज बढ़ा दो और लोज बढ़ा दो, बस। ये सबसे ज़्यादा बेसिक सेटिंग्स है माइक के लिए, बीट बॉक्सिंग परफॉर्मेंस के लिए, इसको याद रखना, ठीक। एक चीज़ याद रखना, अगर बेस बढ़ाने पे साउंड फटी फटी ज़्यादा लग रही है तो बेस थोड़ा सा हल्का कम ही करवा लेना, बिल्कुल फुल मत करवाना, क्योंकि हो सकता है उसकी वजह से सब कुछ मेसी मेसी लगे। तो तुमको परफेक्ट लेवल चाहिए जहाँ पर तुम्हारे किक ड्रम बेसी भी सुनाई दे और वो फटे भी नहीं, ठीक है। वो तुम एक्सपीरियंस के साथ सीखोगे, अलग अलग जगह जाके परफॉर्म करोगे, अलग अलग साउंड सिस्टम मिलेगा, उसके हिसाब से अलग अलग चीज़ें होंगी, ठीक है। तो उसकी टेंशन मत लेना, अगर पहली परफॉर्मेंस में तुमको अच्छा सिस्टम नहीं मिल रहा तो भी कोई टेंशन नहीं है। तो पहला हो गया नो योर डायमेंशन, सेकंड हो गया mic testing, number third which is very important, know your audience. तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हारी ऑडियंस कौन है। तुम्हारी ऑडियंस टीचर्स है, तुम्हारी ऑडियंस स्टूडेंट्स है, तुम्हारी क्लासमेट्स है, तुम्हारी ऑडियंस ऐसा है जिनको बीट बॉक्सिंग के बारे में कभी नहीं पता, या तुम्हारी ऑडियंस ऐसे है जिनको बीट बॉक्सिंग की दुनिया भर की नॉलेज है भाई। तो उस पर डिपेंड करता है भाई कि तुम्हारी फर्स्ट परफॉर्मेंस कैसे रहेगी, ठीक। अगर ऑडियंस नॉर्मल है, तुम्हारे कॉलेज स्टूडेंट्स है और उनको बीट बॉक्सिंग के बारे में ज़्यादा नहीं पता, तो तुम यूज़ कर सकते हो ग्रूवी पैटर्न्स, और तुम यूज़ कर सकते हो पार्टी पैटर्न्स लाइक। और अगर तुम्हारी ऑडियंस बीट बॉक्सर से भरी हुई है तो बिल्कुल ही अलग डायमेंशन खुल जाएगा जिसमें तुमको टेक्निकलिटी, म्यूजिकलिटी सब कुछ करना पड़ेगा। उस डायमेंशन को हम फिर किसी दिन कवर करेंगे, लेकिन क्योंकि तुम्हारी फर्स्ट परफॉर्मेंस है तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि वो या तो कोई फैमिली फंक्शन या कॉलेज फ्रेशर, तो उसकी तुम टेंशन मत लो। Use groovy patterns, use party patterns, use simple patterns, do not make them complex. Complex मत करो, बहुत सिंपल पैटर्न्स रखो, कॉम्प्लेक्स मत करो। उनको कोई मतलब नहीं है, उनको चाहिए। दूसरा, तुम रीजन पर डिपेंड कर सकते हो, लाइक अगर तुम साउथ इंडिया से हो तो तुम south Indian beat boxing pattern सुनाओ, अगर तुम नॉर्थ इंडिया से हो तुम पंजाबी बीट बॉक्सिंग पैटर्न सुनाओ। ऑडियंस को ऑडियंस भी खुश, रिस्पॉन्स भी मिलेगा, तुम भी खुश, तुम्हारी पहली परफॉर्मेंस बढ़िया, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, फिर सेकंड परफॉर्मेंस में तुम और एक्सपेरिमेंट्स करोगे, फिर थर्ड में और, फिर फोर्थ में और, फिफ्थ में तुम कुछ भी कर रहे हो भाई, और फिर तुम्हें पता चलेगा अरे अरे सब कुछ नहीं करना होता, फिर तुम फिल्टर आउट करोगे कि क्या करने क्या नहीं। लेकिन फर्स्ट परफॉर्मेंस में use groovy patterns, keep it simple, अगर ऑडियंस नॉर्मल है तो, ठीक है, याद रखना। बीट बॉक्सिंग ऑडियंस के लिए बिल्कुल अलग चीज़ है भाई, वो हम फिर कभी बात करेंगे, ठीक। Fourth point is interact with the audience. Interaction का मतलब ये नहीं है कि तुम उनसे बात करने लग गए आप, अरे अब तुम क्राउड वर्क कर रहे हो, स्टैंड अप कर रहे हो, वो नहीं करना तुम्हें। तुम अपनी बीट बॉक्स परफॉर्मेंस के दौरान भी उनको इंडल्ज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, मैं अपनी परफॉर्मेंस में जब थ्रॉट बेस वाली बीट करता हूँ लाइक, तो मैं क्या करता हूँ, स्टार्ट किक से करता हूँ लाइक यूँ, और इशारा करता हूँ ऑडियंस को कि क्लैप करने के लिए। लाइक कुछ ऑडियंस समझदार होती है, वो समझ जाते हैं, क्लैपिंग करने लग जाते हैं, कुछ नहीं करते तो मैं क्या करता हूँ, कोई क्लैपिंग नहीं कर रहा, मैं करता हूँ माइक हटा के, तो वो समझ जाते कि ऐसे करना, फिर उनके साथ करो, वो क्लैप कर रहे हैं और फिर स्टाइल मार के ऐसे रुक के ऑडियंस का कड़क रिस्पॉन्स आएगा, इसमें गारंटी है मेरी, लिख के ले लो भाई। साउंड सिस्टम अच्छा तो भी और नहीं होगा तो भी आएगा, बढ़िया आएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना कि ऑडियंस से इंटरेक्ट करने का एक तरीका ये है, एक तरीका है कि तुम इश बुलवाओ उनसे या फिर ए बुलाओ, लाइक ए ए ए ए ए ए। तुम ऑडियंस को पहले ही बोल सकते हो कि जब मैं ए बोलूँगा तब तुम ए बोलना, ठीक है। फिर तुम क्या करोगे, ए ए, ऑडियंस ए ए बोल रही है और तुम खाली बीट बॉक्स कर रहे हो उसी टेम्पो पे। ये भी एक तरीका ऑडियंस को इंडल्ज करने का। और अगर तुम क्राउड वर्क सच में करना चाहते हो, ये सारी चीज़ें क्राउड वर्क करके, तो तुम क्या कर सकते हो, ऑडियंस में से किसी रैंडम बंदे का नाम उठाओ और उसके नाम की बीट बॉक्स कर दो। वो तो आप कर सकते हैं यार, हो सकता है थोड़ा क्रिंज लगे लेकिन स्टेज पे बहुत मस्त लगेगा। मैंने भी किया हुआ ये और बहुत मस्त इंपैक्ट पड़ता है, ऑडियंस खुश हो जाती है, सब कहते हैं मेरा नाम भी, मेरा नाम भी। तो ये था कि भाई कि तुम अपनी ऑडियंस के साथ इंटरेक्ट करो। Number fifth and the most most important point, जिसको तुम सब याद रखना कि यू आर द किंग. तुम परफॉर्म करने जा रहे हो, ऑडियंस को घंटा नहीं पता बीट बॉक्सिंग के बारे में, उनको नहीं पता तुम क्या परफॉर्म करने वाले हो, सिर्फ तुम्हें पता है कि तुमने क्या प्रिपेयर किया। तो तुम्हारे प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग अगर वहाँ पर नहीं कर पाए तुम परफॉर्म, तो भी ऑडियंस के लिए तुम ज़ीरो से वहाँ तक पहुँचे हो, समझ रहे हो। मान लो कि मैंने बहुत अच्छे से प्रिपेयर किया था कि मैं बहुत सारी चीज़ें करूँगा, लेकिन स्टेज पे जाके मेरे से खाली इतना ही निकला क्योंकि माइंड ब्लैंक हो गया था। लेकिन ऑडियंस को थोड़ी मालूम है कि तुमने कुछ और तैयारी करी थी और तुम यहाँ पे कुछ और कर रहे हो, नहीं ना। स्टेज पर जो तुम कर रहे हो वो बिल्कुल ही अलग होता है जो तुम प्रिपेयर करते हो उससे, ठीक है। विद टाइम वो सेम होने लग जाता है क्योंकि तुम्हारा स्टेज फियर चला जाता है और भी बहुत सारी चीज़ चले जाती है। अगर तुम्हें स्टेज फियर है और तुम चश्मा पहनते हो तो चश्मा उतार के परफॉर्म कर लेना, कोई टेंशन नहीं होगी। और अगर तुम्हें स्टेज फियर है और चश्मा भी नहीं पहनते हो तो तुम क्या कर सकते हो, तुम जाओ स्टेज पर आंखें बंद करके परफॉर्म कर लो, थोड़ा सा ऐसे कर लो। अगर तुम्हें बहुत ज़्यादा नर्वसनेस होती है, लेकिन जैसे तुम परफॉर्म करोगे तुम्हें फर्स्ट ईयर मिलेगा, ऑडियंस चिल्लाएगी, तुम्हारा सारा कॉन्फिडेंस एकदम वापस आ जाएगा और तुम एक बढ़िया परफॉर्मेंस दोगे, ठीक है। परफॉर्म करो, ऑडियंस को नहीं पता तुम क्या प्रिपेयर करके आए हो, वहाँ करोगे बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ करना। और अगर गलती हो भी गई तो ऑडियंस को मत शो करना कि तुमने गलती करी, या फिर तुम वो हो रहे हो थोड़ा सा कि अबे यार काश मैंने मैंने जो प्रिपेयर किया था वो नहीं करा, अबे यार मूड ख़राब हो गया, ऐसे ऐसे। मेरे साथ खुद ऐसा हुआ है कि मैं स्टेज परफॉर्मेंस करने गया हूँ और मैंने जो परफॉर्म करने का प्लान किया था वो नहीं किया, लाइक जो ड्रॉप्स मैंने प्लान किए थे वो नहीं पड़े वहाँ पे, फिर मैं पुराने ड्रॉप्स करके आ गया, तो ऐसे करा अबे यार कुछ नया ट्राई नहीं किया, लेकिन ऑडियंस को मज़ा आया। लेकिन ऑडियंस को पता नहीं चलेगा कि तुम क्या कर रहे थे और क्या नहीं। तो बी कॉन्फिडेंट, जाओ, तुम परफॉर्म कर रहे हो, पहली परफॉर्मेंस हमेशा याद रहेगी तुम्हें। और अगर तुम्हारी परफॉर्मेंस ख़राब हो भी गई पहली, तो याद रखना there is always second performance जहाँ पर तुम फाड़ सकते हो। पहली परफॉर्मेंस की वीडियो ज़रूर बना लेना, instagram पे डालोगे तो मुझे टैग भी कर देना। अपनी गलतियों से सीखना भाई फर्स्ट परफॉर्मेंस की, बस, और मज़े करो भाई। At the end of the time you have to enjoy your stage performance, क्योंकि वो बहुत स्पेशल होती है, बहुत मज़ा आता है, तुमको भी आएगा। तो all the best to every single one of you जो स्टेज पर परफॉर्म करने जाने वाला है या फिर बाद में जाएगा, या फिर जब भी ये वीडियो तुम लोग देख रहे हो। अभी तो जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ सब कुछ बंद हो चुका था, अब धीरे धीरे खुलना चालू हुआ है और बच्चे वापस से कॉलेज जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं और दिल perform for sure. I am also very excited to perform again on the stage. Let's see कब होता है, क्या होता है, कैसे होता है। बाकी all the best to you. I hope you guys had fun, I hope you guys have learn something from this video.
And keep supporting the channel, we are very close to ten thousand subscribers, तो do subscribe, subscribe मारो। इस वीडियो का टारगेट रखते हैं पाँच सौ लाइक, five zero zero likes, because मुझे पता है ये वीडियो एंडलेस है और ये वीडियो सबके काम आएगी, अभी भी, दो साल बाद भी, चार साल बाद भी, पाँच साल बाद भी। तो पाँच सौ लाइक तो कुछ भी नहीं है भाई। तो thank you so much for watching, keep watching Kunal Bbx. Esh.